नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र 19 से 23 दिसंबर तक। Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र 19 दिसंबर 2022 से शुरू हो रहा है, जो कि 23 दिसंबर 2022 तक चलेगा। इस दौरान Hemant सरकार अपना दूसरा अनुपूरक बजट पेश करेगी। बता दें, इस दौरान सत्र के हंगामेदार होने के आसार भी हैं। वर्तमान में साहेबगंज के बोरियो में एक पहाड़िया महिला की हत्या कर शव को टुकड़ों में काटने के मामले समेत ईडी की कार्रवाई को लेकर सत्ता पक्ष को घेरने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगी। बता दें, शीतकालीन सत्र के पहले दिन शोक प्रकाश कर दिवंगत को श्रद्धांजलि दी जाएगी। वहीं अगर हो सके तो राज्यपाल के अध्यादेश के प्रति सदन पटल पर रखी जाएगी। वहीं सत्र के दूसरे दिन Hemant सरकार वित्तीय वर्ष 2022-23 का दूसरा अनुपूरक बजट पेश करेगी। इस सत्र में प्रश्नकाल का भी आयोजन होगा। इसमें 13 दिसंबर 2022 तक प्राप्त प्रश्नों को अल्पसूचित किया जाएगा। वहीं सत्र के तीसरे दिन दूसरे अनुपूरक बजट पर चर्चा होगी। वहीं प्रश्नकाल भी होगा। इस दौरान गत 14 दिसंबर 2022 तक प्राप्त प्रश्नों को अल्पसूचित किया जाएगा। वहीं सत्र के चौथे दिन भी प्रश्नकाल के साथ राजकीय विधेयक समेत अन्य राजकीय कार्य भी हो सकता है। Jharkhand के 21 जिलों का तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे। Ranchi समेत राज्य के 21 जिलों का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे आ गया है। सर्द हवा से जनजीवन प्रभावित है और अगले दो दिन तक राहत मिलने के आसार नहीं है। बता दें, रविवार को Ranchi में सर्दी से शहरवासी परेशान रहे। न्यूनतम पारा 9.6 डिग्री रहा। सुबह में कुहासा छाने के कारण वातावरण में कनकनी बनी रही। राज्य में सबसे कम तापमान सिमडेगा का रहा। यहाँ का न्यूनतम तापमान 5.7 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम वैज्ञानिक के अनुसार राज्य में 21 दिसंबर के बाद मौसम में बदलाव हो सकता है। वहीं 22 से हल्के बादल छाने का पूर्वानुमान जताया गया है। इससे आने वाले पाँच दिनों के दौरान तापमान में फिर से उतार चढ़ाव होने की संभावना है। सीएम आवास पर यूपीए विधायकों की बैठक। 19 दिसंबर से शुरू होने जा रहे Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र को लेकर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के आवास पर यूपीए विधायक दल की बैठक हुई। करीब एक घंटे तक चली बैठक में इस बात को लेकर चर्चा हुई कि विपक्ष किन किन मसलों को लेकर सरकार को घेरने की कोशिश कर सकती है। खासकर हाईकोर्ट में रद्द हुई नियोजन नीति से जुड़े मसले पर विशेष चर्चा हुई। बता दें, बैठक के बाद मुख्यमंत्री आवास से बाहर निकले संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि सरकार ने विपक्ष के सभी सकारात्मक सवालों का जवाब देने की तैयारी की है। उन्होंने कहा है कि हमारी सरकार ने Jharkhand के स्थानीय लोगों की जन भावनाओं को देखते हुए नियोजन नीति बनाई थी, लेकिन हाई कोर्ट में यह नीति रद्द हो गई। जब एक दरवाज़ा बंद होता है तो दूसरा दरवाज़ा खुलता है। उन्होंने उम्मीद जताई है कि इस मसले पर कुछ न कुछ रास्ता जरूर निकलेगा।
Jharkhand में पाँच दिन अंडा देने पर बच्चों के स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा, रिम्स से मांगा सुझाव। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे बच्चों को राज्य सरकार पाँच दिन अंडा देने की तैयारी में है। अभी बच्चों को मिड डे मील के तहत दो दिन ही अंडा मिलता है। बता दें, पाँच दिन अंडा दिए जाने से बच्चों के स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसे लेकर शिक्षा विभाग ने राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स से सुझाव मांगा है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने भी इसकी पुष्टि की है। सुझाव मिलने के बाद बच्चों को पाँच दिन अंडा देने के निर्णय को लेकर शिक्षा विभाग एक संकल्प जारी करेगा। बता दें कि सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कक्षा एक से आठ तक के बच्चों को सरकार हफ्ते में पाँच दिन अंडा देने की तैयारी में है। जो बच्चे अंडा नहीं खाते उन्हें सरकारी फल देगी। पाँच दिन अंडा देने की पहल से सरकारी स्कूलों में बत्तीस लाख बच्चों को फायदा होगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पहले ही कह चुके हैं कि राज्य सरकार बच्चों को पौष्टिक आहार देकर उनके स्वास्थ्य को बेहतर करना चाहती है। Jharkhand में बहाल होंगे छब्बीस हजार पारा शिक्षक। Jharkhand के प्रारंभिक स्कूलों में फिर से पारा शिक्षकों की नियुक्ति होगी। पहले चरण में पच्चीस हजार नौ सौ छियानवे पदों पर नियुक्ति की जा सकेगी। नियुक्ति विद्यालय प्रबंधन समिति या पंचायत करेगी और इसमें आरक्षण रोस्टर का पालन किया जा सकेगा। बता दें, सहायक आचार्यों की अस्थायी नियुक्ति होने के बाद इन पारा शिक्षकों की सेवा समाप्त कर दी जाएगी। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने इसकी तैयारी करने की बात कही है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि पारा शिक्षकों की नियुक्ति दिल्ली व गोवा की तर्ज होगी। इसमें प्रशिक्षित और टेट पास अभ्यर्थियों को मौका दिया जाएगा। उन्हें वर्तमान में कार्यरत सहायक अध्यापकों के समान बाईस हजार पाँच सौ का मानदेय भी दिया जाएगा। इसको लेकर वे सोमवार को स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे। इनमें नियुक्ति प्रक्रिया जल्द से जल्द कैसे हो, इसका प्रस्ताव तैयार किया जाएगा ताकि स्कूली बच्चों का पठन पाठन शिक्षकों के अभाव में प्रभावित न हो। भाजपा ने फूका Hemant सरकार का पुतला। भाजपा ने रविवार को साहेबगंज के बोरियो में आदिम जनजाति महिला रबिका पहाड़ीन को दिलदार अंसारी द्वारा कटर से बारह टुकड़े में काट डालने के विरोध में cm Hemant सोरेन का पुतला दहन किया। भाजपा नेताओं ने कहा है कि इस क्रूर हृदय विदारक हत्या के लिए जिम्मेदार गिरती कानून व्यवस्था है। महिला मोर्चा द्वारा हरमू चौक पर आयोजित कार्यक्रम में कहा गया है कि Hemant राज में हमारी बहन बेटियां सुरक्षित नहीं है। आए दिन इस तरह की घटनाएं घट रही है, मगर सरकार मौन धारण किए हुए है। अगर दोषी को फास्ट ट्रैक कोर्ट के तहत जल्द सजा नहीं सुनाई गई तो भाजपा पूरे राज्य में आंदोलन करेगी। कार्यक्रम का नेतृत्व भाजपा महिला मोर्चा Ranchi महानगर अध्यक्ष अनीता वर्मा ने किया। बता दें, इस अवसर पर सीपी सिंह, प्रदेश महिला मोर्चा अध्यक्ष आरती कुजूर उपस्थित थे। उन्नीस सौ बत्तीस जन भावना घोटाला है, ओबीसी आरक्षण भी खिलवाड़, बीजेपी। Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र 19 दिसंबर से शुरू होने जा रहा है। सत्र के दौरान सत्ता पक्ष को कैसे घेरा जाए, इसको लेकर भाजपा विधायक दल की बैठक के दौरान रणनीति बनाई गई। बैठक के बाद मीडिया से बात करते हुए पार्टी के मुख्य सचेतक विधायक बिरंची नारायण ने कहा है कि Hemant सरकार ने खान खनिज बालू पत्थर घोटाले की तरह उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीय नीति के नाम पर जनभावना को घोटाला किया है।
वहीं मुख्य सचेतक विधायक बिरंची नारायण ने कहा है कि 2002 में ही तत्कालीन मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने उन्नीस सौ बत्तीस आधारित नियोजन नीति को लागू किया था, जिसे उच्च न्यायालय ने विस्तृत समीक्षोपरांत लागू करने के सुझाव दिए थे। आज Hemant सरकार बिना कोई समीक्षा किए और सदन में चर्चा कराए इसे लागू कराने का ढिढोरा पीट रही है। उन्होंने कहा है कि आज Hemant सरकार भ्रष्टाचार में आकंठ डूबी है। जांच एजेंसियों की कार्रवाई से इस सरकार के रोज रोज नए कारनामे उजागर हो रहे हैं। पूरी दुनिया में फैले गुंज महोत्सव की अनुगूंज। राज्यपाल Ranchi के सिली में तीन दिवसीय गुंज महोत्सव की शुरुआत रविवार को हुई। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने इस महोत्सव का उद्घाटन किया। उद्घाटन समारोह को संबोधित करते हुए राज्यपाल ने कहा है कि विकास के विविध आयाम से जुड़े गुंज महोत्सव में शामिल होकर प्रसन्नता हुई। उन्होंने कहा है कि गुंज की अनुगूंज पूरी दुनिया में फैले। राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि महोत्सव का पहला दिन महिलाओं के नाम समर्पित है। जहां नारी की पूजा होती है वहां देवताओं का वास होता है। महिलाओं को विकास की मुख्य धारा में जोड़े बिना सशक्त समाज की कल्पना नहीं की जा सकती। इसके साथ ही युवाओं और किसानों को बेहतर मुकाम देकर राज्य और देश को खुशहाल बनाया जा सकता है। इस दिशा में गुंज का प्रयास सराहनीय है। झामुमो नेता सुफल मरांडी भाजपा में शामिल। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के पूर्व विधायक और संथाल परगना के बड़े नेता सुफल मरांडी ने रविवार को भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया है। Ranchi स्थित प्रदेश भाजपा मुख्यालय में उन्होंने अपने समर्थकों के साथ भाजपा की सदस्यता ली। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दीपक प्रकाश, Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी, संगठन महामंत्री कर्मवीर सिंह ने सुफल मरांडी का पार्टी में स्वागत किया। बता दें, भाजपा में शामिल होने के बाद सुफल मरांडी ने कहा कि भाजपा ही एकमात्र पार्टी है जो विकसित Jharkhand के सपना को साकार कर सकती है। राज्य गठन का सपना भी भाजपा ने ही पूरा किया था। Ranchi की बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल में लगी जेल अदालत। Ranchi की बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल में रविवार को जेल अदालत सह विधिक जागरूकता शिविर का आयोजन किया गया। इस शिविर को संबोधित करते हुए Ranchi जिला विधिक सेवा प्राधिकार के सचिव राजेश रंजन ने कहा है कि छोटी छोटी गलतियों के कारण लोगों को कारावास की सजा भुगतनी पड़ती है, इसलिए किसी भी कार्य को करने से पहले सोच विचार कर लेना चाहिए। साहेबगंज के रबिका पहाड़ीन मर्डर केस की एसआईटी करेगी जांच। साहेबगंज के बोरियो में रबिका पहाड़िया की हत्या मामले की जांच एसआईटी करेगी। इस मामले की जांच के लिए डीआईजी सुदर्शन प्रसाद मंडल ने मामले की वैज्ञानिक तथा तकनीकी पहलुओं का गहन अनुसंधान के लिए साहेबगंज एसपी अनुरंजन किस्पोट्टा के नेतृत्व में एसआईटी का गठन किया। इस मामले का पर्यवेक्षण खुद साहेबगंज एसपी करेंगे। डीआईजी ने एसआईटी को वैज्ञानिक और तकनीकी साक्ष्य जुटाने के लिए एफएसएल टीम का भी सहयोग लेने का निर्देश दिया। साथ ही इस मामले की तेज गति से जांच करते हुए अनुसंधान कर ससमय कोर्ट में आरोप पत्र समर्पित करने एवं स्पीड ट्रायल के लिए कोर्ट में अभ्यावेदन समर्पित करने का निर्देश दिया।
हजारीबाग बड़का गांव में कस्तूरबा गांधी की छात्रा ने की आत्महत्या। हजारीबाग जिला अंतर्गत बड़का गांव थाना क्षेत्र के ग्राम होरमा स्थित कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय के हॉस्टल के रूम नंबर 20 से दसवीं की एक छात्रा का फांसी के फंदे पर झूलता हुआ शव बरामद हुआ। इस घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची। वहां मृतका के पिता ने दुष्कर्म कर हत्या करके फांसी का रूप देने का गंभीर आरोप लगाया। बता दें, इधर जिला शिक्षा पदाधिकारी ने वार्डन और टीचर को सस्पेंड कर दिया है। इस संबंध में जिला शिक्षा पदाधिकारी उपेंद्र नारायण ने बताया है कि कस्तूरबा गांधी आवासीय की वार्डन लीलावती कुमारी 17 दिसंबर से लेकर 22 दिसंबर तक के लिए आकस्मिक अवकाश पर है। पश्चिमी सिंहभूम के जैतगढ़ में हाई टेंशन तार से हाथी की मौत। Jharkhand में बिजली करंट से हाथियों की मौत का मामला रुक नहीं रहा है। पूर्वी सिंहभूम के जादूगोड़ा के बाद अब पश्चिमी सिंहभूम के जैतगढ़ में खेत में झूलते हाई टेंशन तार की चपेट में आने से एक मादा हाथी की मौत हो गई। पिछले साल भी इसी जगह पर करंट लगने से दो बैलों की मौत हो चुकी है। बता दें, बिजली विभाग की लापरवाही और झूलते तारों की चपेट में आने से विशाल काया मादा जंगली हाथी का जीवन छीन लिया गया। घटना पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत नोआमुंडी वन क्षेत्र स्थित जैतगढ़ बीट के गुनी नादा गांव के पास हेसा डिपा की बताई जा रही है। जानकारी के अनुसार तेईस जंगली हाथियों का झुंड उड़ीसा की ओर से इस क्षेत्र में आकर विचरण कर रहा है। मुख्यमंत्री के राज में सुरक्षित नहीं है आदिवासी बहन बेटियां, सांसद संजय। साहेबगंज की पहाड़िया बेटी की उसके कथित विधर्मी पति के द्वारा दर्जन भर से अधिक टुकड़े कर दिए गए। यह घटना न सिर्फ मानवता को शर्मसार करने वाली है, बल्कि सभ्य समाज को कलंकित करने वाली है। ये कहना है Ranchi के सांसद संजय सेठ की। बता दें, सेठ ने कहा है कि मुख्यमंत्री बिना देर किए एसआईटी का गठन करे या फिर इस तरह के मामले को लेकर एनआई या सीबीआई से जांच कराने की सिफारिश केंद्र से करे। केंद्र सरकार इस मामले की जांच करेगी क्योंकि यह एक सोची समझी साजिश है, यह कोई सामान्य हत्या की घटना नहीं है। जिंदगी में आगे बढ़ने का हरदम प्रयास करते रहे किरण कुमारी पासी। Jharkhand सरकार की राज्य शिक्षा परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने रविवार को काराखूंटी मुख्य पथ के बगल स्थित नेताजी सुभाष चंद्र बोस आवासीय विद्यालय का भ्रमण किया। साथ ही पूरा दिन बच्चों के साथ बिताया। इससे पूर्व जिला शिक्षा पदाधिकारी अतुल कुमार चौबे, जिला शिक्षा अधीक्षक प्रवीण रंजन और जिला कार्यक्रम पदाधिकारी नलिनी रंजन ने बुके देकर राज्य परियोजना निदेशक का स्वागत किया। इस दौरान विद्यालय के बच्चों ने राज्य परियोजना निदेशक का स्वागत में गीत प्रस्तुत भी किया। इस दौरान उन्होंने बच्चों को संबोधित करते हुए कहा है कि जिंदगी में आगे बढ़ने का हरदम प्रयास करते रहे। इस अवसर पर निदेशक किरण कुमारी ने बच्चों को उपहार भी भेंट किए। धन्यवाद।